दोस्तों ऑल दो crypto में अभी सबकी नज़र इथेरियम मर्ज के ऊपर है, एक दिन से कम 18 घंटे बचे हैं यहाँ पे इथेरियम मर्ज एग्जीक्यूट होने में। बट इस मर्ज के बाद जो नेक्स्ट मेजर इवेंट एक और लार्ज मार्केट कैप कॉइन के साथ होने वाला है कार्डानो के साथ, जो अभी रैंक नंबर एट पर है, कार्डानो का हार्ड फोर्क अपडेट आने वाला है और इसकी अनाउंसमेंट चार्ल्स हॉस्किंसन ने अपने Twitter अकाउंट पर करी थी कुछ दिन पहले। Vasil is coming September twenty second twenty twenty two. तो इथेरियम मर्ज के पूरे एक हफ्ते बाद यहाँ पे कार्डानो का हार्ड फोर्क होगा होपफुली, क्योंकि ये पहले भी स्केड्यूल किया गया था जून में, बट उस टाइम पे डिले हो गया था। बट अब ये ऑलमोस्ट कंफर्म्ड है कि September twenty second को कार्डानो का जो नेक्स्ट मेजर हार्ड फोर्क है वो एग्जीक्यूट हो जाएगा। कार्डानो का फिलहाल प्राइस चल रहा है फोर्टी सेवन सेंट्स और इसका ऑल टाइम हाई अगर आप देखेंगे तो तीन डॉलर तक गया था। तो डेफिनेटली ये वाला जो इवेंट है इससे भी कुछ प्राइस एक्शन पर फ़र्क पड़ सकता है, क्योंकि काफ़ी टाइम से ये ऑलमोस्ट एक चैनल में ट्रेड कर रहा है, एक फ्लैट लाइन टाइप ट्रेड कर रहा है। बट इस अपग्रेड के बाद, इस हार्ड फोर्क के बाद कुछ पॉजिटिव मोमेंटम भी कार्डानो में देखने को मिल सकता है। तो चार्ल्स ने अपने वीडियो में ये कहा है कि ये कार्डानो का जो हार्ड फोर्क है ये अभी तक का सबसे बड़ा और चैलेंजिंग अपग्रेड है। काफ़ी सारी चीज़ें इन्होंने इससे सीखी हैं, काफ़ी सारी चीज़ें इसके बाद इम्प्लीमेंट करी जाएगी इन टर्म्स ऑफ जो भी लर्निंग हुई है। और पूरी कार्डानो कम्युनिटी और सारी फाउंडेशन, आई ओ एच के फाउंडेशन या ई को जितनी भी कार्डानो से लिंक्ड है वो सब इसको सबसे बड़ा एक कार्डानो का अपग्रेड मान रही हैं। तो क्या कुछ है यहाँ पर, क्या अपग्रेड किया जा रहा है और क्या एक्सपेक्टेशन है उसके बाद की, थोड़ा सा यहाँ पे डिटेल जान लेते हैं। मेजरली जो इम्पैक्ट पड़ेगा कार्डानो ब्लॉकचेन के ऊपर इस अपग्रेड का वो होगा ट्रांजैक्शन फीस और mining रिवॉर्ड्स पर, और दूसरा स्पीड एंड स्केलेबिलिटी, जिस हिसाब से ब्लॉकचेन पर ट्रांजैक्शंस वैलिडेट होती हैं उसकी स्पीड पे इम्प्रूवमेंट और ट्रांजैक्शन कॉस्ट यहाँ पर कम होने के पूरे चांसेस हैं। जो सेकंड सिग्निफिकेंट अपग्रेड है वो फोकस करेगा कनेक्टिविटी और ओवरऑल नेटवर्क स्टेबिलिटी पर, which means effectively stability, security और स्केलेबिलिटी तीनों चीज़ों पर यहाँ पर मेजर इम्पैक्ट पड़ेगा कार्डानो पर। टेक्निकल डिटेल्स में जाएँ तो यहाँ पर चार या पाँच सी आई पीज़ यानी कि कार्डानो इंप्रूवमेंट प्रोटोकॉल्स जो हैं वो इम्प्लीमेंट करी जाएंगी। सबसे पहली है सी I P thirty one जो कि रेफरेंस इनपुट को केटर कर रही है यहाँ पर, जिसकी इम्प्लीमेंटेशन के बाद significantly lower Cardano transaction cost आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं। सी I P thirty two जो फोकस करेगी वो पूरी की पूरी डिसेंट्रलाइजेशन को फोकस करेगी, जिसका मतलब है कि डेवलपर्स जो हैं वो जितना भी डेटा है वो ऑन चेन स्टोर कर पाएंगे, ना कि किसी ऐसी सॉल्यूशन में जो सेंट्रलाइज्ड हो। तो काफ़ी बड़ा अपडेट।
तीसरा जो है सी I P thirty three, वो फोकस कर रही है ट्रांजैक्शन कॉस्ट रिडक्शन पर और making transactions more compact. C I P forty का पूरा फोकस है Cardano की सिक्योरिटी पर, जो इफेक्टिवली उसको और रोबस्ट बना रही है। Cardano का डी डॉस अटैक झेलने की पोटेंशियल, यानी कि distributed denial of service attack अगर Cardano ब्लॉकचेन पर होता है तो उसको और अच्छे तरीके से ये हैंडल कर पाएंगे और अल्टीमेटली यूज़र्स का Cardano कोलैटरल सेफ रहेगा। तो ये कुछ इम्प्रूवमेंट प्रोटोकॉल्स हैं जिनको इम्प्लीमेंट किया जाएगा। इसके बाद एक और चीज़ है हाइड्रा इंटीग्रेशन, जो Cardano ब्लॉकचेन को हेल्प करेगी और ज़्यादा स्केल करने में, यानी कि ट्रांजैक्शंस पर सेकंड Cardano की इंक्रीज़ हो जाएंगी। अब ये जितनी भी चीज़ें इंप्लीमेंट हो रही हैं इसकी एक रेडीनेस रिपोर्ट है, यानी कि काफ़ी सारे ऐसे जो फैक्टर्स हैं जो इन्फ्लुएंस करेंगे इस अपग्रेड को, वो कितने रेडी हैं इसको रिसीव करने के लिए, वो एक रेडीनेस रिपोर्ट है। और ये क्राइटेरिया है कि वैसिल अपग्रेड सक्सेसफुल होने के लिए इनको मीट होना ज़रूरी है। और यहाँ पे नोड्स, डेवलपर्स और एक्सचेंजेस को बेसिकली इंश्योर करना है कि इस अपडेट के लिए, इस अपग्रेड के लिए ये लोग रेडी हैं। तो जहाँ तक रही एस पी ओ रेडीनेस की बात, वो यहाँ पे अचीव हो चुकी है, 97% यहाँ पर रेडीनेस है। उसके बाद यहाँ पर जो इम्पोर्टेंट चीज़ है एक्सचेंज रेडीनेस, जो टॉप 12 एक्सचेंजेस हैं जहाँ पे सबसे ज़्यादा Cardano की लिक्विडिटी है, उनमें से काफ़ी सारी एक्सचेंजेस रेडी हैं, कुछ इन प्रोग्रेस हैं, बाइनेंस उनमें से रेडी है, M E X C, Coinbase in progress है। इसके अलावा काफ़ी जो छोटी एक्सचेंजेस हैं उनमें से भी काफ़ी रेडी हैं, कुछ इन प्रोग्रेस हैं। तो होपफुली ये सारी जो एक्सचेंजेस हैं ये रेडी होंगी इस अपग्रेड से पहले। जहाँ तक रही यूज़र फंड्स की बात, उसमें ज़्यादा कोई इम्पैक्ट नहीं आएगा, सिर्फ इनकन्वीनियंस आ सकती है कि अगर आपके फंड्स किसी ऐसी एक्सचेंज पे पड़े हैं जो रेडी नहीं है तो आपकी ट्रांजैक्शन में डिलेज हो सकते हैं जब तक वो अपडेट नहीं करते। तो एक स्मूथ ट्रांजिशन के लिए अगर आपके फंड्स किसी रेडी एक्सचेंज पे ऑलरेडी पड़े हैं, अगर नहीं पड़े तो उस पर आप ट्रांसफ़र अभी कर सकते हैं हार्ड फोर्क एग्जीक्यूट होने से पहले, ताकि आपको बाद में कोई ट्रांजैक्शंस करने में प्रॉब्लम ना हो। इसके बाद यहाँ पे स्टेटस है कुछ Cardano की मेजर डैप्स का, जो ऑलमोस्ट सब की सब यहाँ पर रेडी हैं। तो अभी भी 7-8 दिन पड़े हैं, उसमें काफ़ी सारी सिचुएशन चेंज हो सकती है, बट मोर और लेस ऐसा लग रहा है कि इस टाइम पे जो अपग्रेड होगा वो पूरा टाइम पर जाएगा। तो Cardano as a blockchain as an ecosystem जो ऑलरेडी काफ़ी ग्रो कर रहा है, काफ़ी सारे प्रोजेक्ट जो हैं वो Cardano पर मूव हो रहे हैं या फिर बिल्ड कर रहे हैं, डेफिनेटली ये हार्ड फोर्क उसको एक पॉजिटिव मोमेंटम देगा। अब फाइनली वीडियो खत्म करने से पहले Cardano में गवर्नेंस प्रपोजल्स भी काफ़ी टाइम से इंट्रोड्यूस कर दिए गए हैं और इनका फ़ायदा ये है कि अगर आप इनमें वोट करते हैं तो आपको कुछ Cardano रिवॉर्ड्स मिलते हैं। इसके लिए एक अलग सा प्रोसेस है जो भी मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगा, बट वो किसी और वीडियो में, क्योंकि फ़िलहाल जो अभी फंड 9 की वोटिंग चल रही है वो September तक चलेगी। उसके बाद फंड 10 जब स्टार्ट होगा उससे पहले मैं इंश्योर करूंगा कि आप लोग उसके लिए रेडी हों, रजिस्ट्रेशन पहले ही करके रखें ताकि आप भी उसमें वोट कर पाएँ और आपको भी Cardano में रिवॉर्ड्स मिलें। तो दोस्तों ये था मेरा आज का वीडियो, उम्मीद करता हूँ आपको पसंद आया होगा। वीडियो को ज़रूर लाइक करिए, शेयर करिए, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। मिलता हूँ मैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए have a safe investment.